नैना देवी की कथा। इस स्थान पर सती के दोनों नेत्र गिरे थे। नैना देवी की गणना प्रमुख शक्तिपीठों में होती है। हिमाचल प्रदेश में स्थित यह स्थान पंजाब की सीमा के काफी समीप है। मंदिर में भगवती नैना देवी के दर्शन पिंडों के रूप में होते हैं। मास की अष्टमी तथा नवरात्रों में यात्रा बहुत अधिक संख्या में होती है। अन्य दिनों में यहाँ अपेक्षाकृत कम यात्री जाते हैं। मार्ग परिचय। उत्तरी भारत में पंजाब राज्य में भाखड़ा नांगल लाइन पर आनंदपुरी साहब प्रसिद्ध स्टेशन है। इस स्थान से उत्तर दिशा की ओर शिवालिक पर्वत है के शिखर पर नैना देवी का भव्य मंदिर बना है। नैना देवी के लिए नांगल से बस सेवा उपलब्ध होती है। लगभग 3 घंटे में यात्री बस द्वारा नांगल से नैना देवी पहुंचते हैं जाते हैं। बस स्टैंड से नैना देवी के मंदिर पर पहुंचने के लिए लगभग 2 किलोमीटर पहाड़ी मार्ग पैदल चढ़ना होता है, जिसे साधारणतः यात्री लगभग आधे घंटे में सुविधा से पूरा कर लेते हैं। इस मंदिर के निर्माण तथा उत्पत्ति के विषय में कई दंत कथाएं प्रचलित है, परंतु निम्न कथाएं प्राथमिक समझाती हैं। इस पहाड़ी के समीप इलाके में कुछ गुर्जरों की आबादी रहती थी। इसमें नैना का नाम का एक गुर्जर देवी का परम भक्त था। वह अपने गाय भैंस इत्यादि पशुओं को चराने के लिए इस पहाड़ी पर आया करता था। इस पर जो पीपल का वृक्ष अब भी है विराजमान, उसके नीचे आकर नैना गुर्जर की एक अनब्याही गाय खड़ी हो जाती थी और उसके स्तनों से अपने आप दूध निकल जा पड़ता था। नैना गुर्जर ने यह दूध कर दृश्य कई बार देखा। यह देखकर सोच विचार में डूब जाया करता। आखिर एक गाय अनसुई के धनों में इस पीपल के पेड़ के नीचे आकर दूध क्यों आ जाता है। अतः एक बार उसने उस पीपल के पेड़ के नीचे जाकर जहाँ गाय का दूध गिरता था वहाँ पड़े सूखे पत्तों के ढेर को हटाना आरंभ किया दिया। पत्ते हटाने के बाद उसमें दबी हुई पिंडी के रूप में माँ भगवती की प्रतिमा दिखाई दी। नैना गुर्जर ने जिस दिन पिंडों के दर्शन किए, उसी रात को माता ने उसे दर्शन दिए और कहा कि शक्ति दुर्गा हूँ, तुम इसी पीपल के नीचे मेरा स्थान बनवा दो, मैं तेरे नाम से प्रसिद्ध हो जाऊंगी। नैना माँ भगवती परम भक्त थी। उसने प्राप्त काले काल उठते ही देवी माँ का आज्ञा अनुसार उसी दिन से मंदिर की नींव रख दी। शीघ्र ही स्थान पर महिमा चारों तरफ फैल गई। श्रद्धालु भक्त दूर दूर से आने लगे। उनकी मनोकामनाएं पूरी होती रही। देवी के भक्तों ने भगवती का सुंदर भव्य मंदिर बनवाया दिया तथा तीर्थ नैना देवी नाम से प्रसिद्ध हो गया। मंदिर के समीप ही एक गुफा है जिसमें नैना देवी की गुफा कहते हैं। इसके दर्द भी भक्त जाते हैं। ऐतिहासिक पृष्ठकाश सिंहनाथ के दर्शन गुरु गोविंद सिंह की जी जंगलों के मुगलों के विरोध किए वाले संघर्षों में शक्ति प्राप्त करने के लिए माता नैना देवी के दरबार में उपस्थित होते थे। उन्होंने इस तीर्थ पर तपस्या भी की थी। सन 1704 के दिसंबर माह के पूर्व गोविंद सिंह जी ने अपना बचपन अपने पूज्य पिता श्री गुरु तेज बहादुर जी के साथ आनंदपुर साहब जी की व्यतीत किया था और अपने पिताजी के बलिदान के उपरांत वे आनंदपुर से हिंदू धर्म की रक्षा के लिए मुहिम चलाते थे। मां नैना देवी का पीठ इस स्थान के अत्यंत निकट होने के कारण शक्ति उपासक गुरु जी के लिए बहुत सुविधाजनक था। जब भी कोई संकट का समय होता, माँ की शक्ति और आशीर्वाद लेने तीर्थ पर चले जाते। माँ भगवती से संबंधित शक्ति पर सबसे अधिक लोकप्रिय पुस्तक दीर्घ शक्ति के अध्ययन से प्रभावित होकर उन्होंने चंडी चरित्र नाम से इसका दो बार काव्यार्पण किया। इसके साथ ही पंजाबी भाषा में भी 55 हिंदू में चंडी दीवार नामक में शक्ति का वर्णन किया।